अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हमने जो टॉपिक पढ़ना है वो फील्ड ऑफ फोर्स पढ़ना है हमने। लास्ट टाइम हमने कूलम्स लॉ जो है इन डिटेल हमने डिस्कस किया, उसकी वेक्टर फॉर्म और फिर डायलैक्ट्रिक पे क्या इफेक्ट होता है कूलम्स लॉ का, ये सारा हमने डिस्कस किया था। और उसमें हमने देखा कि अगर दो पार्टिकल हैं, दो पॉइंट चार्जेस हैं, वो आपस में जो है separated from some distance R, तो उनके ऊपर जो फोर्स एक्ट हो रही है उसकी डायरेक्शन जो है, अगर सिमिलर चार्जेस हैं तो फोर्स की डायरेक्शन आउटवर्ड होगी। ये हमने कूलम्स लॉ में डिस्कस किया है। अब हम देखते हैं कि इस फोर्स जो है ये इसका फील्ड जो है वो क्या है। फोर्स, फील्ड ऑफ फोर्स हमने जो है वो डिस्कस करना है, या ओरिजिन ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो क्या है, कि ये इलेक्ट्रिक फोर्स जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है। तो इसके लिए जो है आप देखेंगे हम आ, पहले आ, पढ़ चुके हैं आप सब बच्चे भी कि न्यूटन्स यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ जो है वो आपने डिस्कस किया है, ठीक है, इन योर मैट्रिक क्लासेस। फिर उसके बाद कूलम्स लॉ भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये दोनों लॉज जो हैं ये हमें क्या बताते हैं? ये दोनों लॉ जो है हमें बता रहे हैं, they enable us to calculate the magnitude as well as the direction of gravitational and electric force. ये हमें क्या बताते हैं कि इसका ग्रेविटेशनल, क्योंकि universal Newton's universal gravitational law जो है वो ग्रेविटेशनल फोर्स का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बता रहा है, और कूलम्स लॉ जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड से रिलेटेड है, तो वो हमें इलेक्ट्रिक जो फोर्स है उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जो है वो बता रहा है, ठीक है। ये जो दोनों लॉज हैं इससे हमें क्या पता चल रहा है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन पता चल रही है, एक एक से ग्रेविटेशनल फोर्स की और दूसरे से इलेक्ट्रिक फोर्स की। अच्छा, ये पॉइंट्स जो हैं student, these points are very important for your objective also. आपको एमसीक्यूज़ के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है कि न्यूटन्स लॉ हमें क्या बताता है या कूलम्स लॉ से हमें क्या आ, आ, किस बारे में उसकी उसकी सारी जो है ये एमसीक्यूज़ में हमें आ, आ सकता है, जो भी हमने ये अभी पढ़ा है कि डायरेक्शन बता रहा है या मैग्नीट्यूड बता रहा है। अच्छा, अब देखें कि हमारे पास जो है इसका जो ओरिजिन है, सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो ओरिजिन जो है इन फोर्सेस का, इससे दो पॉइंट्स हमारे जहन में आते हैं कि what are the origin of these forces, कि इन फोर्सेस का ओरिजिन क्या है, ये कहाँ से हमें हासिल होती हैं। दूसरा पॉइंट हमारे पास क्या है, how are these forces transmitted from one mass to another और from one charge to another. अब पहला तो ये हमारे जहन में क्वेश्चन आ रहा है ना कि इन फोर्सेस का ओरिजिन क्या है।
ठीक है, ये कहाँ से आ रही हैं ये फोर्सेस, नेचुरली हैं या हम खुद उसको बना रहे हैं, या किस तरह से ये फोर्सेस हैं। दूसरा जो है पॉइंट हमारे पास है कि ये फोर्स जो ट्रांसमिट हो रही हैं एक पॉइंट, एक मैस से दूसरे मैस में जा रही हैं या एक चार्ज से दूसरे चार्ज जो हैं उसमें ट्रांसमिट हो रही हैं, तो ये किस तरह से हो रही हैं, how are these forces transmitted. ये दो सवाल जो हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। पहला जो क्वेश्चन है जी, पहला what are the origin of these forces, इसका तो जो है ये ओरिजिन जो है ये natural, these forces are naturally occurring, ये अल्लाह ताला ने फोर्सेस पैदा की हैं और ये बाय नेचर हैं, ये फोर्सेस एज it is ये फोर्सेस हमें हासिल हुई हैं और ये हमें, हम सिर्फ उसके बारे में जो है वो डिस्कस कर सकते हैं उसके बारे में कि ये किस तरह से आगे इंटरेक्शन इसका क्या होता है, इनके ओरिजिन जो है ये हम नहीं इनको बना सकते, ये नेचुरली अकरिंग फोर्सेस हैं these are. तो दूसरा जो सवाल है कि इनकी ट्रांसमिशन जो है ये ट्रांसमिट कैसे होते हैं, इसका जवाब देने के लिए क्या है कि आ, ये माइकल फैराडे ने 1791 1867 ये उसका है आ, सारा ड्यूरेशन कब पैदा हुआ और ये डेट ऑफ बर्थ और ये उसकी आ, जो है डेथ। अच्छा, तो आ, सबसे पह, जो पहला जो क्वेश्चन था कि ओरिजिन ऑफ फोर्सेस का, तो क्योंकि ये बाय नेचर हैं, so that's why they are called basic forces of nature. So it is also important for MCQs, these are called the basic forces of nature. और जो माइकल फैराडे की ये जो है फिगर है ये हमारे पास ये भी इम्पोर्टेंट है ये एमसीक्यूज़ के लिए। अच्छा, माइकल फैराडे ने हमें क्या बताया, उसने सारा जो है इसके ऊपर रिसर्च की और उसने बताया mechanism by which electric forces are transmitted, कि इलेक्ट्रिक फोर्सेस जो हैं वो ट्रांसमिट कैसे होती हैं। तो इसके लिए उसने क्या बताया, उसने ये कहा, उसकी जो थ्योरी थी, उसने जो थ्योरी पेश की उसमें उसने ये कहा कि it is the intrinsic property of nature that an electric field exist in the space around an electric charge. यानी कि ये नेचर की ये इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है कि एक अगर एक चार्ज पड़ा हुआ है हमारे पास, for example this is a charge Q, तो इसके गिर्द जो है ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो आ जाता है। ये उसने जो है रिसर्च की और उसने ये थ्योरी पेश की अपनी, ठीक है। और ये जो फील्ड है हमारे पास, this electric field consider to be a forced field. इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम फोर्स, उसने फोर्स फील्ड का नाम दिया कि जहाँ भी एक इलेक्ट्रिक चार्ज होगा उसके गिर्द जो है वो एक फील्ड आ जाएगा, and that is the electric field.
अच्छा, अब ये, अ, यहाँ से हमें क्या डेफिनेशन हासिल होती है? यहाँ से हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन हासिल होती है। और वो फील्ड की डेफिनेशन क्या है? The space और region around the charge in which it exert electric force on other charges placed in that field is called electric field. This is the definition of electric field के, अ, जो हमने एक चार्ज लिया, ठीक है, और उसके गिर्द जो है ऑटोमेटिकली एक इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, ठीक है। अब हमें क्या पता कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड मौजूद है या नहीं मौजूद, इसको देखेंगे कैसे हम? इसको देखने के लिए हमने एक टेस्ट चार्ज लिया क्यू नॉट, ये तो था Q charge plus Q charge, एक प्लस क्यू चार्ज एक और हमने लिया test charge plus Q naught, हमने एक टेस्ट चार्ज लिया ये देखने के लिए कि क्या वहाँ फील्ड मौजूद है भी कि नहीं। अब ये जो फील्ड जो कि पहले से मौजूद है वो दूसरे टेस्ट चार्ज के ऊपर फोर्स एग्जर्ट करेगा और वो फोर्स हम आगे, अ, कैलकुलेट करते हैं कि वो कितनी फोर्स होगी और उसकी स्ट्रेंथ कितनी होगी, ये सारा हम डिस्कस करते हैं। तो लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड की डेफिनेशन क्या है? The space और region around the charge in which it exerts electric force on other charges placed in that field is called electric field. अगर तो ये, अ, फोर्स एग्जर्ट कर रहा है दूसरे चार्ज के ऊपर जो उसके करीब लाया जाता है, तो इसका मतलब है यहाँ पे कोई ना कोई फील्ड मौजूद है और उस फील्ड को क्या है, किसका नाम दिया गया, इलेक्ट्रिक फील्ड का नाम दिया गया। आगे हम डिस्कस करते हैं कि वो उसकी स्ट्रेंथ, वो जो फोर्स एग्जर्ट हो रही है दूसरे चार्ज के ऊपर जो कि, अ, उसको उसके पास लाया जा रहा है, उसके ऊपर कितनी फोर्स एग्जर्ट हो रही है वो हम जो है वो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं। और पॉइंट चार्ज के बारे में मैंने डेफिनेशन पहले ही आपको बता दी है कि what is point charge, वो क्या होता है, आगे हम आगे फर्दर डिस्कस करते हैं।